नमस्कार दोस्तों, health tec चैनल पे आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपको albendazole oral suspension के बारे में जानकारी देंगे, जो कि बच्चों के लिए होता है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में जानेंगे कि albendazole oral suspension का इस्तेमाल किन समस्याओं में कर सकते हैं, इसको कैसे इस्तेमाल करना है, इसके डोज के बारे में, इसकी market price, content, side effect, इन सब के बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो फ्रेंड्स, कृपया वीडियो को पूरी देखें ताकि आपको albendazole oral suspension के बारे में अच्छी तरह से जानकारी मिल सके। तो फ्रेंड्स, albendazole oral suspension के मार्केट प्राइस की बात करें तो सत्रह रुपये इसकी मार्केट प्राइस है और फ्रेंड्स, इसको कैडिला कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। फ्रेंड्स, ये दस एम एल की पैकिंग में आता है और ये बहुत ही मशहूर syrup है, आपको हर एक मेडिकल स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं इसके फ़ायदे के बारे में। तो इसके कंटेंट की बात करें तो इसमें albendazole होता है, जो कि प्रत्येक फाइव एम एल में दो सौ एम जी होता है। फ्रेंड्स, यह बच्चों के लिए बहुत ही अच्छी दवा है, बच्चों के पेट में जो कीड़े हो जाते हैं उन्हें मारने के लिए। तो फ्रेंड्स, बच्चों के पेट में जो कीड़े हो जाते हैं किसी भी प्रकार के हों, उन्हें मारने के लिए इस दवा का प्रयोग किया जाता है। फ्रेंड्स, जब बच्चों के पेट में कीड़े हो जाते हैं तो बच्चों को पेट में दर्द होता है, मरोड़ होता है और जो खाते पीते हैं वो शरीर में लगता नहीं है और बच्चे रोते रहते हैं। तो फ्रेंड्स, पेट के कीड़ों को मारने के लिए ये बहुत ही बेहतरीन दवा है। आइए जान लेते हैं इसके डोज के बारे में। तो फ्रेंड्स, अगर बच्चा दो साल से पाँच साल के बीच में है तो उसको ये दवा दस एम एल दी जाएगी और इसको रात में खाना खाने के आधे घंटे बाद दूध के साथ दे सकते हैं या कुछ मीठा खिला के। और फ्रेंड्स, अगर बच्चा एक साल से दो साल के बीच में है तो उसको पाँच एम एल दिया जाता है रात में खाना खाने के बाद। इस तरह से इस्तेमाल करने से पेट के सभी कीड़े मर जाते हैं और बाहर निकल जाते हैं। फ्रेंड्स, अगर एक बार में कीड़े नहीं मरते हैं तो इसको आप तीन दिन के बाद दोबारा दे सकते हैं। और फ्रेंड्स, इसको पिलाने के पहले इसको अच्छी तरह से हिला लेना चाहिए, जिससे कि ये अच्छी तरह से मिल जाए। उसके बाद इसका इस्तेमाल करना चाहिए। फ्रेंड्स, इसको लेने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर ले लेनी चाहिए, क्योंकि फ्रेंड्स ये शेड्यूल एच की दवा है, तो बिना डॉक्टर के परामर्श के इसका प्रयोग न करें। और फ्रेंड्स, आइए जान लेते हैं albendazole oral suspension के क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वैसे तो ये बहुत ही बेहतरीन दवा है, इसके साइड इफ़ेक्ट बहुत ही कम है, लेकिन किसी किसी बच्चे को जैसे कि पेट में दर्द होना, दस्त की समस्या, सर दर्द होना, ये सब साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये इसके साइड इफ़ेक्ट हैं और हो सकता है इसके अलावा कुछ अन्य साइड इफ़ेक्ट भी हों। तो फ्रेंड्स, ऐसी कोई समस्या होती हो तो इसको बंद करके अपने डॉक्टर से संपर्क कर लें। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की जानकारी albendazole oral suspension के बारे में। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। साथ में बेल आइकन को भी दबा लें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और दवाओं के बारे में जानकारी मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ।